हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे YouTube channel IndiaOldDays में। देखिए स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम जैन धर्म एवं बौद्ध धर्म के तुलनात्मक अध्ययन के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए, जैन धर्म और बौद्ध धर्म में क्या अंतर था, क्या फर्क था, ठीक है, इन सभी बातों के बारे में इस वीडियो में हम देखेंगे। और कई बार परीक्षा में जैन धर्म और बौद्ध धर्म के बारे में पूछा जाता है, दोनों में कोई समानता पूछ लेते हैं या फिर कोई असमानता पूछ लेते हैं। एक न एक क्वेश्चन पक्का आता है, वो चाहे कोई भी एग्जाम हो। और कई स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कंफ्यूज हो जाते हैं, तो हमें इस वीडियो में अच्छे से जैन धर्म और बौद्ध धर्म को सीधे से तरीके से समझना है। इनमें जो समानताएं थी, जो असमानताएं थी, इन सब के बारे में अच्छे से पढ़ना है। तो देखिए स्टूडेंट्स, ईसा पूर्व छठी शताब्दी में जो भी धार्मिक आंदोलन हुए थे उनमें जैन और बौद्ध धर्म प्रमुख हैं। तो ये आप सबको पता है कि जब जब भी कोई आंदोलन होता है उसके पीछे कोई न कोई राज जरूर होता है, ठीक है ना। तो उस समय क्या है, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में क्या है कि जो ब्राह्मण धर्म था, जो वैदिक धर्म था, इनमें बहुत ज़्यादा बुराइयां आ गई थी। लोगों पे बहुत ज़्यादा अत्याचार हो रहे थे ब्राह्मणों के। ब्राह्मण जो कुछ बोलते थे वही होता था, ठीक है। तो अब ब्राह्मणवाद इतना ज़्यादा हावी हो गया था समाज पे कि अब सहन करना बस के बात, बस की बात नहीं थी। तो हर एक बुराई का अंत करने के लिए कोई दूसरी अच्छाई ज़रूर जन्म लेती है, और वो थे आपके जैन और बौद्ध धर्म। अब देखिए, इन धर्मों ने ब्राह्मणवाद को अत्यधिक आघात लगाया था, ठीक है। ब्राह्मण धर्म का बहुत ज़्यादा इन्होंने विरोध किया था। अब देखिए, जैन और बौद्ध धर्म की धार्मिक विचारधाराओं में कई समानताएं थी तो कई असमानताएं भी थी। दोनों धर्मों का विकास ब्राह्मणवादी भ्रष्टाचार के विरुद्ध प्रतिरोध धार्मिक आंदोलन के रूप में हुआ, ठीक है। ये तो इनमें एक महत्वपूर्ण जो समानता अपन लोग गिनते हैं वो थी कि भाई दोनों जैन और बौद्ध दोनों धर्मों ने ब्राह्मणवाद का विरोध किया था।
और इसके अलावा वेदों की प्रमाणिकता को भी इन दोनों ने अस्वीकार किया, ठीक है। दोनों धर्मों ने सामान्य भाषा में अपने उपदेश दिए ताकि सब, सारी जनता को इनके बात, इनकी बातों की समझ हो जाए। महावीर स्वामी तथा महात्मा बुद्ध दोनों क्या थे? क्षत्रिय राजकुमार थे, ठीक है। तो देखिए हम बिना समय समय गवाए यहाँ पर इन दोनों के बारे में कि दोनों की बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों की समानताओं और असमानताओं के बारे में पढ़ेंगे। तो जैन तथा बौद्ध धर्म में क्या-क्या समानताएं थी, देखिएगा, कोई क्वेश्चन बन सकता है इसमें से। तो महात्मा बुद्ध तथा महावीर स्वामी दोनों छठी शताब्दी ईसा पूर्व की धार्मिक क्रांति के अग्रदूत थे। यह सत्य है कि इन दोनों ने वैदिक कर्मकांडों तथा वेदों की अपौरुषेयता का समान रूप से विरोध किया, ठीक है। अहिंसा तथा सदाचार पर दोनों ने बल दिया तथा दोनों ही कर्मवाद, पुनर्जन्म तथा मोक्ष में विश्वास रखते थे, ठीक है। दोनों विचारकों ने अपने अपने मतों के प्रचार के लिए भिक्षु संघों की स्थापना की थी। तो ये तो आपका हो गया जैन और बौद्ध धर्म में समानताएं क्या क्या थी। अब देखिए अपन पढ़ते हैं यहाँ पर जैन धर्म एवं बौद्ध धर्म में असमानता, ठीक है। समानताएं होने के साथ साथ इनमें असमानताएं भी थी, वो क्या क्या थी, इसमें से भी कई बार एक दो क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो देखिएगा, जैन धर्म के ग्रंथ प्राकृत में है जबकि बौद्ध धर्म के ग्रंथ पाली में है, ठीक है। जैन धर्म की दो संगीति हुई जबकि बौद्ध धर्म की चार संगीति हुई। तो जैन धर्म की दो संगीतियों के बारे में और बौद्ध धर्म की चार संगीतियों के बारे में हमने पहले पढ़ा है, तो डिटेल से वहाँ देखिएगा। मैं यहाँ पे आपको ये बता देती हूँ कि भाई जो प्रथम जो संगीति, जो जैन संगीति है वह है पाटलिपुत्र में 300 ईसा पूर्व में हुई थी और दूसरी जो जैन समिति है वो वल्लभी में 513 ईसा पूर्व में हुई थी। वहीं अपन देखते हैं बौद्ध धर्म की चार संगीतियों का समय देख लेते हैं फटाफट। तो बौद्ध धर्म की चार संगीतियाँ हुई थी। एक तो जो पहली संगीति है वह राजगृह में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी, वैशाली में तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में द्वितीय बौद्ध संगीति हुई और तृतीय जो बौद्ध संगीति वो पाटलिपुत्र में दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में हुई और चौथी जो बौद्ध संगीति है वो कश्मीर में पहली शताब्दी में हुई, ठीक है।
अब देखिएगा अगला, गौतम बुद्ध ने मध्यम मार्ग का उपदेश दिया, ठीक है। वे मोक्ष के लिए कठोर साधना एवं काया क्लेश में विश्वास नहीं करते थे, ठीक है। तो बौद्ध धर्म क्या कहता है कि भाई मोक्ष के लिए ज़्यादा कठोर साधना या फिर शरीर को ज़्यादा प्रताड़ित करना, ये मोक्ष के मार्ग का कोई साधन नहीं है। मध्यम मार्ग व्यक्ति को अपनाना चाहिए। इसके विपरीत महावीर स्वामी ने मोक्ष के लिए घोर तपस्या तथा शरीर को त्यागने की आवश्यकता बताई है, ठीक है। ये दोनों में यहाँ पे बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों में ये अंतर था। अगला अंतर क्या था? जैन धर्म के त्रिरत्न सम्यक श्रद्धा, सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण है, जबकि बौद्ध धर्म के त्रिरत्न कौन कौन से हैं? बुद्ध, धम्म और संघ। इनके बारे में भी मैंने पहले वाले वीडियोस में आपको बताया, वहाँ पे आप देखिएगा। तो जैन धर्म के त्रिरत्न कौन कौन से हैं? सम्यक श्रद्धा, सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण, ठीक है। और बौद्ध धर्म के त्रिरत्न बुद्ध, धम्म और संघ, ओके। अगला अंतर है, जैन धर्म में जाति प्रथा का विरोध किया है लेकिन वर्ण व्यवस्था का नहीं किया, ठीक है। जबकि बौद्ध धर्म में जाति प्रथा और वर्ण व्यवस्था दोनों का विरोध किया गया है। तो यहाँ पर ये ध्यान रखने की बात है भाई जैन धर्म में तो जाति प्रथा का ही विरोध किया गया है, वर्ण व्यवस्था का नहीं किया गया। जबकि बौद्ध धर्म में जाति प्रथा और वर्ण व्यवस्था दोनों का ही विरोध किया गया है। जैन धर्म में देवताओं को जिनके नीचे रखा है, ठीक है, तथा पुनर्जन्म में विश्वास जैन धर्म रखता है। मतलब भाई ईश्वर है उसको जिनके नीचे अर्थात तीर्थंकरों के नीचे रखा हुआ है। जबकि बौद्ध धर्म अनिश्वरवादी, अनात्मवादी तथा पुनर्जन्म में विश्वास करता है, ठीक है। अगला है, जैन धर्म अनंत चतुष्टय एवं स्यादवाद को मानता है, जबकि बौद्ध धर्म अष्टांगिक मार्ग, क्षणभंग क्षणभंगुरता, नरात्मवाद, प्रतीत्य समुत्पाद सिद्धांत आदि को मानता है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि भाई जैन धर्म के सिद्धांत अनंत चतुष्टय एवं स्यादवाद हैं, जबकि बौद्ध धर्म में जो सिद्धांत है वो अष्टांगिक मार्ग, क्षणभंगुरता, नरात्मवाद और प्रतीत्य समुत्पाद का सिद्धांत हैं। तो ये भी कई बार पूछ लेते हैं, अनंत चतुष्टय स्यादवाद कौन से धर्म से संबंधित है, अष्टांगिक मार्ग, प्रतीत्य समुत्पाद का सिद्धांत, नरात्मवाद आदि किस सिद्धांत से किस धर्म से संबंधित है, वो तो है बौद्ध धर्म। तो आपको यहाँ पे ढंग से देखना चाहिए।
महावीर स्वामी ने महात्मा बुद्ध की अपेक्षा हिंदी सॉरी अहिंसा तथा अपरिग्रह पर अधिक बल दिया। इस विषय में उनके विचार अतिवादी थे, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि भाई महावीर स्वामी और महात्मा बुद्ध दोनों ने ही अहिंसा और अपरिग्रह पर बल दिया है, लेकिन यदि दोनों में कंपैरिजन करें तो महा महावीर स्वामी है, उन्होंने महात्मा बुद्ध से ज़्यादा ही अहिंसा और अपरिग्रह पर बल दिया। और वैसे देखें तो जो जैन धर्म है उसके पतन के कारणों में भी ये चीज़ है कि भाई अहिंसा पे और अपरिग्रह पे इन्होंने बहुत ज़्यादा मतलब अतिवादी ध्यान दे लिया था। तो वो तो आपको पता ही है, कोई किसी भी चीज़ की अति होती है वो पतन का कारण जरूर होती है, ठीक है। बौद्ध धर्म आत्मा के अस्तित्व में विश्वास नहीं करता। बुद्ध ने सृष्टि की सभी वस्तुओं को अनित्य बताया, ठीक है। महावीर स्वामी ने आत्मा में विश्वास किया। उनके अनुसार आत्माएं अनंत है तथा सृष्टि के कण कण में जीवों का वास होता है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है आत्मा वाला। तो बौद्ध धर्म में आत्मा में के अस्तित्व में विश्वास नहीं किया जाता, जबकि जैन धर्म में किया जाता है, ठीक है। कर्मवाद तथा मोक्ष संबंधी दोनों के विचार भिन्न भिन्न हैं, ठीक है। तो कर्मवाद और मोक्ष संबंधित जैन धर्म के और बौद्ध धर्म के दोनों के विचार अलग अलग है। देखिएगा, जैन मत कर्म को एक भौतिक तत्व के रूप में मानता है, जबकि बौद्ध मत इच्छा द्वारा किए गए कार्य को ही कर्म कहता है। इसी प्रकार जैन मत के अनुसार मोक्ष का अर्थ शरीर विनाश है, जबकि बौद्धों के अनुसार निर्वाण इस जीवन में भी प्राप्त हो सकता है। अर्थात यहाँ पे क्या क्या इसका मीनिंग निकला भाई, जैन धर्म तो कहता है कि जब शरीर का विनाश हो जाता है, शरीर नष्ट हो जाता है तो हमें मोक्ष मिलता है, जबकि बौद्ध धर्म कहता है कि निर्वाण अर्थात मन की इच्छाएं पूरी होना, अर्थात हमारी जो ज्ञानेंद्रियां हैं उन पे यदि हमारा अधिकार हो गया, हमारा कंट्रोल हो गया, हमारा नियंत्रण हो गया तो हमें निर्वाण मिल जाएगा। अर्थात इसी जीवन में हम हमारी इंद्रियों को हमारे अनुसार चला के भी निर्वाण की प्राप्ति कर सकते हैं, ठीक है। महावीर स्वामी ने भिक्षुओं को नग्न रहने का उपदेश दिया। इसके विपरीत महात्मा गौतम बुद्ध नग्नता के घोर विरोधी थे। उन्होंने भिक्षुओं को यथोचित वस्त्र धारण किए रहने का आदेश दिया।
ठीक है? गौतम बुद्ध ने जाति पाति जैसी सामाजिक कुरीतियों को जितने प्रबल शब्दों में खंडन किया, महावीर स्वामी ने नहीं। सामाजिक विषयों में महावीर के विचार ब्राह्मणों से बहुत कुछ मिलते जुलते थे। अर्थात यहाँ पर अपन कह सकते हैं कि भाई ब्राह्मण धर्म का ज़्यादा विरोध कौन से धर्म ने किया था? वो है महात्मा बुद्ध का बौद्ध धर्म। ठीक है? जैन धर्म को मानने वाले प्रमुख राजा कौन से थे? वंद राजा, खारवेल राजा, अजातशत्रु, चंद्रगुप्त मौर्य, चंदेल शासक, अमोघवर्ष, राष्ट्रकूट। ठीक है, ये तो जैन धर्म से संबंधित प्रमुख शासक थे। अब देखिए, अपन देखते हैं बौद्ध धर्म को मानने वाले राजा। ठीक है, ये क्वेश्चन भी कई बार आता है। तो बौद्ध धर्म को मानने वाले राजा थे बिंबिसार, प्रसेनजित, उदयन, अशोक, आम्रपाली, चिकित्सक, जीवक और अंगुली मार। ठीक है, जैन धर्म के प्रमुख प्रतीक चिन्ह। देखिए, जैन धर्म और बौद्ध धर्म के जो दोनों के अपने अपने प्रतीक चिन्ह थे, इनमें से भी एक क्वेश्चन पक्का आता है, ये देखिएगा अच्छे से। तो जैन धर्म के प्रमुख प्रतीक चिन्ह है ऋषभदेव के लिए सांड, पार्श्वनाथ के लिए सर्प और महावीर स्वामी के लिए सिंह। ठीक है, ऋषभदेव के लिए सांड, पार्श्वनाथ के लिए सर्प, महावीर स्वामी के लिए सिंह। वहीं दूसरी तरफ़ देखिएगा बौद्ध धर्म के प्रमुख प्रतीक चिन्ह, वो है जन्म के लिए कमल एवं सांड, ग्रह त्याग की अवस्था के लिए घोड़ा, निर्वाण के लिए पद चिन्ह और ज्ञान के लिए पिपलिया वृक्ष तथा मृत्यु के लिए स्तूप। ठीक है, तो इसको आपको यहाँ पे अच्छे से देखना चाहिए इस टॉपिक को। अब देखिए स्टूडेंट्स, हमने यहाँ पर जैन धर्म और बौद्ध धर्म की जो समानताएं थी, असमानताएं थी, उनको पढ़ा। और अब हमें यहाँ पर लग रहा है कि हमें महावीर स्वामी और महात्मा बुद्ध में क्या अंतर था वो भी देखना चाहिए, पढ़ना चाहिए। इसमें से भी एक आधा क्वेश्चन आ जाता है, तो फटाफट देखिएगा। जैन धर्म के संस्थापक ऋषभदेव थे और वास्तविक संस्थापक थे महावीर स्वामी। वहीं बौद्ध धर्म के संस्थापक महात्मा बुद्ध थे। ठीक है, पहले जैन धर्म आया, बाद में बौद्ध धर्म आया। ठीक है, महावीर स्वामी का जन्म 540 ईसा पूर्व है, या फिर कई कई बार आपको पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व भी मिलेगा। लेकिन परीक्षा में यदि 540 और पाँच सौ निन्यानवे आता है, दोनों ऑप्शन में यदि दोनों चीज़ें आ जाती तो आपको 540 ही करना है। अदरवाइज आपको पाँच सौ निन्यानवे मिले और 540 नहीं मिले तो आपको पाँच सौ निन्यानवे ही करना है। जबकि बौद्ध धर्म के संस्थापक बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ, ठीक है। पहले महात्मा बुद्ध आए तथा महावीर स्वामी बाद में आए, ठीक है। अब आपके एक क्वेश्चन आ रहा होगा दिमाग में कि भाई यदि जैन धर्म पहले आया तो महावीर स्वामी को भी पहले आना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं है। देखिएगा जो जैन धर्म है उसमें तीर्थंकर थे, ठीक है, और तीर्थंकर हैं वो कितने थे टोटल? चौबीस थे, और महावीर स्वामी भी चौबीसवें ही थे, अंतिम तीर्थंकर थे। तो जैन धर्म तो पहले से ही चला रहा था, ठीक है ना, इसलिए जैन धर्म पहले आया था, लेकिन महावीर स्वामी बाद में आए थे। और महात्मा बुद्ध तो संस्थापक ही हैं बौद्ध धर्म के, वहीं से तो स्टार्ट हुआ था बौद्ध धर्म, तो महात्मा बुद्ध पहले आए, ठीक है। तो पहले महात्मा बुद्ध आए और महावीर स्वामी बाद में आए थे। वैशाली के कुंडग्राम में स्वामी जी का जन्म हुआ तथा कपिल वस्तु के लुम्बिनी वन में महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ, ठीक है। इसके अलावा महावीर स्वामी के बचपन का नाम क्या था? महावीर स्वामी के बचपन का नाम वर्धमान था और महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ पर कंफ्यूजन वाली बात आ रही है। देखिएगा महावीर स्वामी के बचपन का नाम वर्धमान और बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ, जबकि महावीर स्वामी के पिता का नाम सिद्धार्थ, ठीक है। महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ और महावीर स्वामी के पिता का नाम सिद्धार्थ, ठीक है ना। और महात्मा बुद्ध के पिता का नाम शुद्धोधन था, ठीक है। तो महावीर स्वामी के पिता का नाम सिद्धार्थ और बुद्ध के पिता का नाम शुद्धोधन और महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ, ठीक है। महावीर स्वामी की माता का नाम त्रिशला था और महात्मा बुद्ध की माता का नाम महामाया देवी एवं गौतमी प्रजापति था, ठीक है। तो महावीर स्वामी की जो माता हैं त्रिशला, वो लिच्छवी नरेश चेटक की बहन थी, ठीक है। और महात्मा बुद्ध की जो माता है महामाया, ये देवदत्त की राजकुमारी थी, महामाया देवी, ठीक है।
और यहाँ पर हम देखते हैं महावीर स्वामी की पत्नी का नाम यशोदा था तथा महात्मा बुद्ध की पत्नी का नाम यशोधरा था। अब देखिएगा स्टूडेंट्स, मैं आपको बताऊंगी कि जो महात्मा बुद्ध हैं उनकी जो माता हैं महामाया देवी, वो उनको जन्म देते ही ख़त्म हो जाती हैं और उनका पालन पोषण कौन करता है? उनकी मौसी थी गौतमी प्रजापति। ठीक है, अब देखिएगा महावीर स्वामी के एक पुत्री थी प्रियदर्शनी और महात्मा बुद्ध के एक पुत्र था राहुल। महावीर स्वामी ने 30 वर्ष की अवस्था में संन्यास धारण किया था और महात्मा बुद्ध ने 29 वर्ष की अवस्था में संन्यास धारण किया था। गौतम बुद्ध के गृह त्याग की घटना महाभिनिष्क्रमण कहलाती है। और महावीर स्वामी ने तपस्या 12 वर्ष तक की थी तथा महात्मा बुद्ध ने 6 वर्ष तक तपस्या की थी। जैन धर्म में महावीर स्वामी को ज्ञान की प्राप्ति जाम्भीय ग्राम के समीप रिजुपालिका नदी के किनारे साल के पेड़ के नीचे हुई थी, जबकि बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति उरुवेला बोध गया में निरंजना, जिसको फल्गु भी कहा जाता है, इस नदी के किनारे पीपल, जिसको बोधि भी कहा जाता है, तो पीपल वृक्ष के नीचे हुई थी। जैन धर्म में ज्ञान प्राप्ति को कैवल्य कहा गया है तथा महावीर स्वामी को केवलिन कहा गया है। ठीक है, तो जैन धर्म में क्या है, जब ज्ञान प्राप्ति कोई व्यक्ति को हो जाती है तो वह है ज्ञान प्राप्ति कैवल्य कहलाती है और वो व्यक्ति केवलिन कहलाता है, जैसे कि महावीर स्वामी कहलाए थे। वैसे ही बौद्ध धर्म में ज्ञान प्राप्ति को संबोधि और बुद्ध को तथागत कहा गया है। ठीक है ना। महावीर स्वामी की मृत्यु पावापुरी, जो नालंदा में 448 ईसा पूर्व में और कई कई पुस्तकों में आपको 527 ईसा पूर्व में भी मिलेगा, हुई थी। और महात्मा बुद्ध की मृत्यु कुशीनगर, जो उत्तर प्रदेश में है, वो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी। महावीर स्वामी की मृत्यु बहत्तर वर्ष की अवस्था में हुई थी तथा महात्मा बुद्ध की मृत्यु 80 वर्ष की आयु में हुई थी। यह घटना बौद्ध धर्म में महापरिनिर्वाण के नाम से जानी जाती है। देखिए स्टूडेंट्स, मैं आपको यहाँ पर बौद्ध धर्म से संबंधित चार महत्वपूर्ण घटनाओं के बारे में बताती हूँ जो परीक्षा में पूछी पूछी जाती है। तो सबसे पहली घटना तो है महात्मा बुद्ध ने जब गृह त्याग किया था, उसको कहा गया था महाभिनिष्क्रमण। ठीक है, उसके बाद उन्होंने जो सबसे पहले अपना सबसे पहले अपना जो धर्मोपदेश दिया था पांच ब्राह्मणों को सारनाथ में, उसको कहा गया था धर्म चक्र परिवर्तन। उसके बाद उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई, सॉरी धर्म चक्र परिवर्तन है वो तीसरी घटना थी। और दूसरी घटना है जब महात्मा बुद्ध को ज्ञान प्राप्ति होती है तो वो तथागत कहलाए थे। उसके बाद चौथी जो घटना है वो है उनकी मृत्यु, जिसको महापरिनिर्वाण कहा गया। तो चार घटनाएं कौन सी हुई? पहली गृह त्याग की, महाभिनिष्क्रमण, दूसरी ज्ञान प्राप्ति की तथागत, तीसरी आपकी धर्म चक्र परिवर्तन जो धर्मोपदेश दिए थे वो धर्म चक्र परिवर्तन, और फिर चौथी है महात्मा बुद्ध की मृत्यु अर्थात महापरिनिर्वाण। ठीक है, तो देखिएगा अपने यहाँ पर बौद्ध धर्म, जैन धर्म, महावीर स्वामी, महात्मा बुद्ध, इन सब में समानताएं, अंतर सब कुछ पढ़ा है यहाँ पर। तो परीक्षा के हिसाब से, मेरे हिसाब से ये मैंने बहुत ही इम्पोर्टेंट जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है आपको यहाँ पर पढ़ाया है, इसको अच्छे से पढ़िएगा। और हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए नए वीडियोस और देखने को मिलें। और Facebook पे आप हमें लाइक और शेयर करें। इसके अलावा आप हमें Twitter पे फॉलो कर सकते हैं। और और भी यदि आपको अच्छे से डिटेल लेनी हो, नए नए वीडियोस देखने हो तो आप हमारे WhatsApp के ब्रॉडकास्ट चैनल से जुड़ सकते हैं। आप हमें कोई भी प्रश्न भी पूछ सकते हैं, हम आपकी हेल्प करेंगे। धन्यवाद।